Hi friends, this is Bibhudatta from sahoo technoguide. आज का ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके पास एंड्रॉयड टीवी है या स्मार्ट टीवी है तो उसमें बिल्ट इन Chromecast को आप कैसे यूज़ करेंगे, या screenmirroring या स्क्रीन कास्टिंग को आप कैसे यूज़ करेंगे। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ये जो टेक्नोलॉजी है ये कैसे काम करता है, और लास्ट में हम ये दोनों का कंपेयर करेंगे। अगर आप ये वीडियो हमारे चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारा चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप वीडियो देखने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे सजेशन दे सकते हैं, तो आपका सजेशन मेरे लिए काफ़ी वैल्यूएबल रहेगा मेरा वीडियो को इंप्रूव करने के लिए। सो लेट गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक एंड्रॉइड टीवी परचेस कर रहे हैं या स्मार्ट टीवी परचेस करते हैं तो बॉक्स पैक या यूजर मैनुअल में लिखा रहता है Chromecast built in, मीन्स वो टीवी में बिल्ट इन Chromecast है। तो आप आपका मोबाइल फ़ोन से कोई भी कंटेंट जो कास्टिंग सपोर्ट करता है तो वो टीवी में कास्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है या आईफोन है तो कोई भी फ़ोन से आप कास्ट कर सकते हैं। तो ये वीडियो में पहले मैं आपको बताऊंगा आप आपका मोबाइल फ़ोन से कैसे कास्ट करेंगे आपका टीवी को। सेकंड में आपको बताऊंगा ये जो टेक्नोलॉजी है, कास्टिंग का टेक्नोलॉजी, ये कैसे काम करता है, और लास्ट में हम ये दोनों का कंपेयर करेंगे। तो चलिए टीवी स्क्रीन के पास। तो टीवी ऑन होने के बाद हम सेटिंग में जाते हैं। तो सेटिंग में जाके डिवाइस प्रीफरेंस पे जाते हैं। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है Chromecast builtin, तो यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कोई भी सेटिंग वगैरह आपको नहीं मिलता, जस्ट यहाँ पे उसका जो वर्जन है ये लिख देता है और सीरियल नंबर यहाँ पे लिख देता है। तो मीन्स ये टीवी में Chromecast builtin है। तो आप आपका मोबाइल फ़ोन में जाइए। मोबाइल फ़ोन में जैसे कि हमारे पास अभी इंडिया में जितना एप्लीकेशन यूज़ होता है, सोनी लाइव, जी फाइव या हॉटस्टार, प्राइम वीडियो या नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, सभी में कास्टिंग सपोर्ट करता है। तो पहले हम यूट्यूब में जाते हैं। जैसे ही आप यूट्यूब ओपन करेंगे तो आपको ये ऊपर एक कास्टिंग का सिंबल दिखाएगा। जैसे आप स्क्रीन में देख सकते हैं, यूट्यूब ओपन करेंगे तो यहाँ पे कास्टिंग का सिंबल दिखेगा। तो वहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपका टीवी का नाम या आपके घर में अगर एक दो टीवी है तो सभी टीवी का नाम यहाँ पे शो करेगा, अगर वो टीवी में बिल्ट इन Chromecast है तो। तो यहाँ पे एस टी जी स्टूडियो यहाँ पे दिखा रहा है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यूट्यूब ओपन हो गया। मीन्स यहाँ पे टोटल ये एप्लीकेशन यहाँ पे कास्टिंग हो रहा है। तो यहाँ पे जैसे दिख रहा है फोन का नाम लिख रहा है सक्सेसफुली लिंक। तो ये जो यूट्यूब एप्लीकेशन है ये टोटल यहाँ पे कास्ट हो गया। उसके बाद अगर हम कोई भी वीडियो को देखना चाहते हैं, जैसे ये एक वीडियो है, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमको दो ऑप्शन दिखाता है, एक प्ले एंड यहाँ पे दिखा रहा है आर टू क्यू। तो अगर are to Q करते हैं मीन्स ये एक वीडियो जो है ये हमारा एक क्यू में आ गया। तो ऐसे हम पाँच दस वीडियो को भी एक साथ रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से प्ले करेंगे तो वीडियो जो है वो यहाँ पे चालू हो जाएगा।
तो यहाँ से आपको एक ऑप्शन आता है, यहाँ पे अगर कैंसिल कर देते हैं तो कास्टिंग जो है वो कैंसिल हो जाता है। मीन्स आप पाँच छः वीडियो को एक साथ भी क्यू में रख सकते हैं और एक के बाद एक प्ले कर सकते हैं। तो यहाँ पे और एक ऑप्शन है, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे अभी हम कोई भी एक वीडियो प्ले कर रहे हैं तो ये वीडियो प्ले हो गया तो वीडियो के ऊपर भी यहाँ पे कास्टिंग का ऑप्शन दिखाता है। मीन्स इंडिविजुअल एक वीडियो को भी आप यहाँ पे कास्टिंग कर सकते हैं। जैसे ये इंडिविजुअल वीडियो को हम यहाँ पे कास्टिंग किए तो यहाँ पे ये आ जाएगा। तो देख सकते हैं ये वीडियो यहाँ पे चालू हो गया। तो ये कास्टिंग करने के बाद आप आपका मोबाइल फ़ोन को आराम से यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। जैसे मैं अभी होम स्क्रीन में आ गया या मैं अभी ये नेटवर्क से बाहर आ गया, मीन्स ये जो वाईफाई में टीवी कनेक्टेड है और ये हमारा मोबाइल फ़ोन कनेक्ट है उससे भी बाहर आ गया। इनफैक्ट मैं अभी फ़ोन को स्विच ऑफ भी कर देता हूँ तो भी ये जो वीडियो है ये प्ले होता है। तो फ़ोन स्विच ऑफ यहाँ पे हो गया, फिर भी ये जो वीडियो है यहाँ पे ये चल रहा है। तो एक बार Chromecast कर देने के बाद आप फ़ोन लेके बाहर भी जा सकते हैं, फ़ोन को स्विच ऑफ भी कर सकते हैं या कुछ भी काम कर सकते हैं, कॉल वगैरह भी रिसीव कर सकते हैं, फिर भी ये जो वीडियो है ये यहाँ पे चलता है। और ये आपका एंड्रॉयड फ़ोन हुआ या आईफोन हुआ, दोनों में सेम प्रोसेस है। जैसे कि ये अभी मैं एंड्रॉयड फ़ोन में आपको करके दिखाया, तो सेम प्रोसेस आप आपका आईफोन में भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन के अंदर आप जाते हैं तो वहाँ पे आप कास्टिंग कर दीजिए, उसके बाद फ़ोन को कोई भी तरीका से आप यूज़ कर सकते हैं या बाहर भी जा सकते हैं, नेटवर्क से बाहर भी जा सकते हैं, तो भी ये वीडियो जो है प्ले होता है। तो अभी हम दूसरा एक एप्लीकेशन ओपन करते हैं जो कि अमेजन प्राइम वीडियो है। तो आप देख सकते हैं नीचे यहाँ पे एक कास्टिंग का सिंबल आ जाता है, वहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपका टीवी का नाम यहाँ पे शो करेगा। वहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपका टीवी में आप देख सकते हैं ये आ गया अमेजन प्राइम वीडियो और यहाँ पे लिख रहा है रेडी टू कास्ट। तो उसके बाद अगर आप कोई भी एक वीडियो को क्लिक करते हैं तो वीडियो यहाँ पे प्ले हो जाता है और यहाँ से आप इसको स्टॉप कास्टिंग भी कर सकते हैं। तो इस एरिया में आप आपका कोई भी वीडियो कंटेंट जो कास्टिंग सपोर्ट करता है उसको आपका मोबाइल फोन से आपका टीवी को कास्ट कर सकते हैं। तो अभी हम बात करते हैं screenmirroring या स्क्रीन कास्टिंग का। जैसे कि इसके लिए एंड्रॉयड फ़ोन का तरीका अलग है और आईफोन का तरीका अलग है। तो पहले मैं आपको एंड्रॉयड फ़ोन में दिखाता हूँ। जैसे कि एंड्रॉयड फ़ोन में अगर आप जाते हैं तो पहले आप यहाँ पे उसका सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे कास्ट सर्च कीजिए। तो कास्ट जैसे ही सर्च करेंगे तो आपका टीवी का नाम जो है आपको यहाँ पे शो कर देगा। तो इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम स्टार्ट नाउ कर देते हैं। तो कुछ कुछ एंड्रॉयड फ़ोन में आपको यहाँ पे ऊपर भी दिखा देता है कास्टिंग का ऑप्शन, वहाँ पे क्लिक करके भी डायरेक्ट आप यहाँ पे स्क्रीन को कास्ट कर सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, आपका एंटायर स्क्रीन जो है वो शो कर देता है आपका टीवी में। तो इसमें थोड़ा बहुत डिले रहता है, जैसे आप देख सकते हैं मैं यहाँ से ऐसे क्लिक करता हूँ तो ये थोड़ा सा टाइम के बाद यहाँ से चेंज हो रहा है, तो ये थोड़ा डिले होता है। तो जैसे अभी आप किधर भी बाहर गए थे, कुछ फोटो वीडियो वगैरह खींचे हैं, उसको आपको टीवी में देखना है, तो नॉर्मली आप क्या करते हैं, पेन ड्राइव में कॉपी करते हैं, उसके बाद आपका टीवी में लगाते हैं और देखते हैं। बट ये जरिया में आप डायरेक्ट इसको कास्ट कर सकते हैं और आपका मोबाइल फ़ोन से कोई भी वीडियो या कोई भी फोटो वगैरह को डायरेक्ट देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं अभी आपको एक फोटो ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे ये एक फोटो है, अगर मैं इसको लैंडस्केप कर देता हूँ तो ये फुल स्क्रीन में आ जाता है। तो वो डिपेंड करता है आपका स्क्रीन का रिजोल्यूशन कितना है, उस हिसाब से आपका टीवी में ये आ जाता है। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आ गया। तो इस जरिए में आप कोई भी वीडियो या फोटो वगैरह आप खींचे आपका मोबाइल फ़ोन से, तो उसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस जरिए में आप आपका एंड्रॉयड फ़ोन का स्क्रीन को कास्ट कर सकते हैं आपका टीवी में। तो मैं अभी आपको बताऊंगा, अगर आपके पास आईफोन है या आईपैड है तो उसका स्क्रीन को आप कैसे मिररिंग या कास्टिंग करेंगे आपका टीवी में। तो यहाँ पे मैं यूट्यूब ओपन कर दिया, तो हमारा चैनल का एक वीडियो को मैं यहाँ पे प्ले करता हूँ। तो पहले भी आप देख सकते हैं ये कॉर्नर में आपको कास्टिंग का सिंबल दिखा देता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाता है। तो मैं यहाँ पे एस टी जी स्टूडियो जो है उसको सिलेक्ट करता हूँ। तो टीवी में आप देख सकते हैं तुरंत जो स्क्रीन है ये यूट्यूब में चला गया। तो यहाँ पे एक वीडियो में मैं क्लिक करता हूँ तो सेम यहाँ पे भी क्यू में दिखाता है और प्ले, जैसे ही प्ले हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो वीडियो जो है यहाँ पे प्ले हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्ले हो गया। मीन्स यहाँ पे अगर कोई भी वीडियो को कास्टिंग करना है तो एंड्रॉयड एंड आईफोन ये दोनों में सेम प्रोसेस है, आपको कोई भी उसमें अलग नहीं है। तो यहाँ पे मैं डिस्कनेक्ट कर दिया तो ये डिस्कनेक्ट हो गया। तो अभी मैं आपको बताता हूँ एंटायर स्क्रीन को आप कैसे कास्टिंग करेंगे। तो उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, एयर स्क्रीन एक एप्लीकेशन है, इसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये टीवी का जो गूगल प्ले स्टोर रहता है उसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन में आ जाता है कि ये air play, cast, Miracast, D L N A ये सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे हम स्टार्ट नाउ कर देते हैं। तो यहाँ पे screenmirroring में हम जाते हैं तो ये सेम नाम यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो गया। तो आप देख सकते हैं ये एंटायर स्क्रीन जो है यहाँ पे आ गया। तो यहाँ से हम इसको ऐसे ऑपरेट कर सकते हैं।
तो यहाँ पे भी आप कोई भी वीडियो वगैरह या कोई भी फोटो वगैरह भी आराम से देख सकते हैं। अगर हम इसको लैंडस्केप करते हैं तो ये फुल स्क्रीन में आता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं फुल स्क्रीन में आ रहा है। अगर इसको पोर्ट्रेट मोड करते हैं तो स्क्रीन कुछ ऐसे आता है। तो इस जरिए में आप आपका आईफोन या आईपैड को आपका टीवी में मिररिंग कर सकते हैं एंटायर स्क्रीन को। तो जब भी आपको डिस्कनेक्ट करना है तो यहाँ से क्लिक करके स्टॉप मिररिंग कर देते हैं, तो यहाँ पे ये डिस्कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद आपका टीवी का रिमोट से आप इसको बैक कर सकते हैं। उसके बाद नॉर्मल आपका टीवी जो है वो चालू हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका नॉर्मल टीवी का होम स्क्रीन आ गया। तो आपको एप्पल डिवाइस के लिए जैसे आईफोन या आईपैड के लिए आपको एयर स्क्रीन जो एप्लीकेशन है इसको आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो अभी हम बात करते हैं ये प्रोसेस काम कैसे करता है, मीन्स ये टेक्नोलॉजी काम कैसे करता है। जैसे कि अगर आपको आपका टीवी में Chromecast करना है या आपका एंटायर स्क्रीन कास्ट करना है तो उसके लिए आपका टीवी एंड आपका मोबाइल फ़ोन या आपका आईफोन आईपैड ये सब एक ही नेटवर्क में रहना चाहिए। मीन्स अगर एक वाईफाई में इसको भी आप कनेक्ट किए हैं और आपका फ़ोन को भी कनेक्ट किए हैं तो ही आप ये कास्टिंग वगैरह कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन आपका फ़ोन का नेटवर्क से चल रहा है या आपका फ़ोन का डेटा से चल रहा है और आप टीवी जो है वो कनेक्ट किए हैं आपका वाईफाई में, तो ये काम नहीं करेगा। तो ये दोनों को एक ही नेटवर्क में होना चाहिए, तब जाके ये कास्टिंग जो है काम करता है। तो यहाँ पे जैसे ही हम कोई भी यूट्यूब या कोई भी एप्लीकेशन में कोई भी वीडियो हम क्लिक करते हैं और ऊपर कास्टिंग का ऑप्शन में क्लिक कर देते हैं और कनेक्ट कर देते हैं, तो ये सेम वीडियो का लिंक जो है आपका टीवी को भेज देता है। तो आपका टीवी वही लिंक से इसको चलाता है। उसके बाद ये फ़ोन का काम खत्म हो जाता है। जैसे मैं आपको दिखाया, फ़ोन को अगर आप दूसरा नेटवर्क में ले जाते हैं या आप ये जो फ़ोन को स्विच अप भी कर देते हैं तो भी उसको लिंक मिल जाता है और वो लिंक से ही आपका टीवी उसको प्ले करता है, तो इसीलिए वो चलता है। अगर सेकंड हम बात करते हैं जैसे screenmirroring या स्क्रीन कास्टिंग का, तो स्क्रीन कास्टिंग भी सेम काम करता है, बट स्क्रीन कास्टिंग में आप नेटवर्क को चेंज नहीं कर सकते या फ़ोन को ऑफ नहीं कर सकते। जैसे मैं आपको दिखाया यहाँ पे जो चीज़ चल रहा है सेम वहाँ पे भी वो दिखाता है। ये सेम नेटवर्क में रहते हैं तो दोनों इंटरकनेक्ट रहते हैं, तो आपका फ़ोन एंड आपका टीवी ये दोनों कनेक्ट रहते हैं, इसीलिए आप फ़ोन को बाहर नहीं ले सकते या फ़ोन को दूसरा नेटवर्क में नहीं ले सकते हैं। अगर दूसरा नेटवर्क में लेते हैं या फ़ोन को स्विच ऑफ कर देते हैं तो आपका जो screenmirroring है वो बंद हो जाता है। तो अभी हम बात करते हैं ये दोनों में अंतर क्या है। मीन्स जैसे अगर आप Chromecast यूज़ कर रहे हैं या screenmirroring यूज़ कर रहे हैं तो ये दोनों में फ़र्क क्या है, कुछ हम इंपॉर्टेंट पॉइंट उसके ऊपर बात करेंगे। जैसे कि पहला पॉइंट देखा जाए तो Chromecast जो है उसमें स्लो नहीं होता। जैसे कि अगर आप कोई भी वीडियो को कास्टिंग कर रहे हैं आपका टीवी में तो कभी आपको स्लो नहीं होगा। एक बार आप कास्टिंग कर दिए उसके बाद कंटिन्यूस वो चलता रहता है। जबकि अगर आप screenmirroring का देखेंगे तो वहाँ पे आपको थोड़ा बहुत डिले पता चलेगा। जैसे मैं पहले वीडियो में आपको दिखाया था, वहाँ पे आपको थोड़ा बहुत डिले पता चल जाता है। अगर सेकंड बात करते हैं तो मोबाइल फ़ोन का एंगेजमेंट, जैसे कि अगर हम कास्टिंग करते हैं तो वहाँ पे हमारा फ़ोन एंड हमारा टीवी का एंगेजमेंट बहुत ही कम है। तो एक बार अगर हम मोबाइल फ़ोन में कोई भी कमांड दे दिए, कोई भी वीडियो का कास्टिंग कर दिए, उसके बाद फ़ोन का काम बंद ही हो जाता है। तो फ़ोन को आप किधर लेके जा सकते हैं, स्विच ऑफ भी कर सकते हैं। बट अगर आप screenmirroring कर रहे हैं तो वहाँ पे मोबाइल फ़ोन एंड टीवी का एंगेजमेंट ज़्यादा है, तो वो जगह में आप फ़ोन को लेके किधर जा नहीं सकते या फ़ोन को ऑफ नहीं कर सकते। आपको हमेशा फ़ोन को कनेक्ट रखना पड़ेगा आपके टीवी के साथ। एंड थर्ड पॉइंट बात करते हैं बैटरी कंजप्शन। जैसे कि अगर आप Chromecast कर रहे हैं तो वहाँ पे आपका बैटरी का यूज़ काफ़ी कम है या ना के बराबर है, जबकि अगर आप screenmirroring कर रहे हैं तो वहाँ पे आपका बैटरी कंजप्शन बहुत ही ज़्यादा है या हाई बोल सकते हैं आप। तो वहाँ पे आपको मोबाइल फ़ोन का जो स्क्रीन है ऑलवेज ऑन रखना पड़ेगा, तब जाके वो screenmirroring होता है आपके टीवी के साथ। तो ये ऑप्शन में आपको Chromecast में बैटरी कंजप्शन बहुत ही कम होता है और screenmirroring में बैटरी कंजप्शन काफ़ी ज़्यादा होता है। एंड लास्ट पॉइंट बात करते हैं हीटिंग इशू। जैसे कि अगर हम Chromecast करते हैं या screenmirroring करते हैं तो हमारा फ़ोन जो है हीट होता है, जबकि Chromecast करने के टाइम में आप एक बार कमांड दे दिए तो उसके बाद फ़ोन का यूज़ ही नहीं होता, तो इसीलिए फ़ोन का हीटिंग का सवाल ही नहीं आता। जबकि अगर आप screenmirroring कर रहे हैं तो वो जगह में आपका फ़ोन हीट होता है, क्योंकि आपका फ़ोन का डिस्प्ले ऑलवेज ऑन रहता है और उसका प्रोसेस भी काफ़ी फास्ट होता है, इसीलिए फ़ोन हीट भी होता है। तो ये कुछ रहा ये दोनों में अंतर। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide। आपका दिन शुभ हो।